तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए एमपी टेट का एग्जाम। जैसा कि आपको पता है अभी चल रहा है मध्य प्रदेश पात्रता परीक्षा, दो दिन बाद आपका साइंस का एग्जाम आने वाला है। बहुत सारे लोग साइंस का एग्जाम देने वाले हैं। जैसा कि अभी देखा गया है, जो आज एग्जाम हुआ है, जो कि आपका एमपी टेट का सोशल साइंस का एग्जाम हुआ है, उसमें एक एक टॉपिक को पकड़ करके काफ़ी ज़्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं। जैसे कि आज के एग्जाम की अगर बात करें, ग्यारह मई का जो एग्जाम है, यहाँ पर मृदा अपरदन से बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं। लगभग बीस प्रश्न आपके मृदा अपरदन से पूछे गए हैं, ठीक है ना। तो आपका अगर आज एग्जाम था तो आप अपने प्रश्नों को seven zero five two five four seven double zero three पर जरूर से जरूर भेज दीजिए, व्हाट्सएप कर दीजिए। जितने भी प्रश्न आपको याद हो आप उन प्रश्नों को यहाँ पर जरूर सेंड कर देंगे, ठीक है। आज हम वीडियो लेकर के आ गए हैं साइंस वालों के लिए स्पेशल। जितने भी एमपी टेट के अभ्यर्थी जिनका साइंस का एग्जाम है, जितने भी पटवारी में अभी तक प्रश्न पूछे गए हैं, जैसा कि सोशल साइंस में पटवारी के प्रश्न डायरेक्ट रिपीट हो रहे हैं, तो ये पटवारी के साइंस के वे प्रश्न हैं जो पटवारी में पूछे गए हैं और सेम टू सेम ये प्रश्न रिपीट होने वाले हैं आपके साइंस के एग्जाम में एमपी टेट के लिए। तो एमपी टेट, इसके अलावा फॉरेस्ट गार्ड, जितने भी एग्जाम MPSI, MP police, जितने भी एग्जाम आने वाले हैं साइंस के, यही प्रश्न रिपीट होंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखना है और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर देना है। इस वीडियो सीरीज को हम कंटिन्यू रखेंगे अगर इस पर अच्छे खासे व्यूज़ आ जाते हैं, नहीं तो इतनी मेहनत हम आपके लिए करते हैं, अगर इस पर आप लाइक नहीं करेंगे, शेयर नहीं करेंगे तो व्यूज़ नहीं आएंगे, तो हम इस सीरीज को यहीं पर बंद कर देंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। टॉप 89 प्रश्न हम लेकर के आ गए हैं जो आपके पटवारी एग्जाम्स में पूछे गए हैं साइंस के, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, पृथ्वी पर सबसे कम गुरुत्वाकर्षण बल कहाँ पर होता है? सही आंसर है भूमध्य रेखा पर सबसे कम गुरुत्वाकर्षण बल होता है। इसीलिए जो है, जो आपके उपग्रह वगैरह छोड़े जाते हैं वो भूमध्य रेखा से ही छोड़े जाते हैं। भूमध्य रेखा से छोड़ेंगे तो पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल कम रहेगा, तो ज़्यादा दूर तक वो उपग्रह जा सकते हैं, इसलिए भूमध्य रेखा से छोड़ते हैं। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो ध्रुवों पर पृथ्वी की त्रिज्या सबसे कम होने के कारण जी का मान सबसे अधिक होता है। ध्रुवों पर बात करेंगे, जो पृथ्वी है, पृथ्वी पर जो ध्रुवों पर जी का मान सबसे अधिक होगा और भूमध्य रेखा पर जी का मान सबसे कम होता है, ठीक है। भूमध्य रेखा पर पृथ्वी की त्रिज्या सबसे अधिक होने के कारण जी का मान सबसे कम होता है। देख रहे हैं भूमध्य रेखा पर कितनी ज़्यादा पृथ्वी की त्रिज्या है, इसलिए यहाँ पर गुरुत्वाकर्षण का मान कम होता है। जबकि ध्रुवों पर जाएंगे तो पृथ्वी चपटी है, ठीक है ना, चपटी होने की वजह से यहाँ पर त्रिज्या कम हो जाती है और गुरुत्वाकर्षण बल का जो मान है वो बढ़ जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक जरूर करना, तभी ज़्यादा लोगों तक ये पहुँच पाएगा वीडियो और अच्छे व्यूज़ आएंगे, तभी हम कंटिन्यू रख पाएंगे। सीधी सी बात है मेरे भाई, ठीक है। चलिए, वाहित मल उपचार से निकाले गए ठोस अपशिष्ट को क्या कहते हैं? यानी कि कोई वाहित मल का मतलब है कोई जल जैसे बह रहा है, नालों नदियों का जल होता है, तो यहाँ से जब अपशिष्ट को निकाला जाता है तो जो ठोस पदार्थ मिलता है उसे हम क्या कहते हैं? तो आपको पता है उसे कीचड़ कहते हैं। कीचड़ में ही सारे का सारा जो ठोस पदार्थ मिलता है वो कीचड़ में ही पाया जाता है। तो देखिए, वाहित मल उपचार या अपशिष्ट जल उपचार एक प्रकार का अपशिष्ट जल उपचार है जिसका उद्देश्य अपजल से प्रदूषकों को निकालना है जो निकटवर्ती वातावरण में निर्वहन के लिए उपयुक्त है। यानी कि जो जल आपका जा रहा है, जल में से अगर आप किसी भी अपशिष्ट पदार्थों को निकालते हैं तो इसी को वाहित मल, मल उपचार कहते हैं, ठीक है ना। इसी को जल उपचार के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। चलिए देखिए, उपयुक्त परिस्थिति में बैक्टीरिया का प्रसार कितने समय में हो जाता है? मतलब अगर बैक्टीरिया आपके शरीर में प्रवेश कर रहा है तो कितने समय में, अगर उसको अच्छा खासा वातावरण मिल जाए तो कितने समय में वो जो है अपना और भी प्रवाहित हो जाएगा? तो 20 मिनट के अंदर वो और ज़्यादा प्रवाहित होना शुरू हो जाता है। तो देखिए, सही परिस्थितियों में ये जो ई कोलाई नामक जैसा रोगाणु होता है, प्रत्येक 20 मिनट में, और ई कोलाई के बारे में यह प्रश्न पूछा गया था, प्रत्येक 20 मिनट में विभाजित होकर केवल 8 घंटों में कुल मिलाकर के 17 मिलियन रोगाणु विकसित कर सकता है, जो ई कोलाई रोगाणु आपकी आंतों में पाया जाता है, ठीक है ना। तो 20 मिनट में ये जो है विकसित हो जाता है और यही टाइमिंग आपसे पूछी गई थी। अगला देखिए, वर्षा जल संग्रहण की कुल कितनी विधियां हैं? ये आपका पटवारी में पूछा गया था। सही आंसर है कुल दो विधियां हैं वर्षा जल संग्रहण की। जैसा कि आप देख रहे हैं, आजकल जो प्रश्न साइंस में पूछे जा रहे हैं वो ज़्यादातर जो प्रश्न हैं वो आपके एनवायरनमेंट यानी कि जो आपका एनवायरनमेंट से सबसे ज़्यादा प्रश्न आपके पूछे जा रहे हैं, ठीक है ना। पटवारी में भी ऐसा हुआ था और एमपी टेट के एग्जाम में भी यही होने वाला है, क्योंकि जो एनवायरनमेंट के प्रश्न हैं वो सोशल साइंस में भी पूछे जा रहे हैं। तो एनवायरनमेंट के प्रश्न जो है वो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलने वाले हैं। तो वर्षा जल संग्रहण की कुल दो विधियाँ हैं, कौन कौन सी हैं देखिए। तो भारत में जल संचयन की दो विधियां हैं। पहला है वर्षा के माध्यम से एकत्रित अतिरिक्त पानी को कुओं तक पहुंचाया जा सकता है, जो कुओं और भूमि के जल को रिचार्ज करने में मदद करता है। दूसरी विधि कौन सी है? छत के ऊपर वर्षा जल का संग्रह और सूखी टंकियों को निर्देशित करना। छत के ऊपर वर्षा जल का संग्रह कर लेते हैं और नीचे उनको गड्ढों में प्रवेश करा देते हैं और गड्ढों के द्वारा वो जो जल होता है वो पृथ्वी में चला जाता है, ठीक है। तो ये दो विधियां जो है जल संरक्षण की पाई जाती हैं भारत में। अगला देखिए, बॉक्साइट किसका अयस्क है? तो सबको पता है बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। इसके बारे में ज़्यादा बताने की आवश्यकता नहीं है, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। चलिए, परमाणु बम में किस प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है? तो पता ही है आपको, परमाणु बम में अनियंत्रित परमाणु विखंडन का प्रयोग किया जाता है। अनियंत्रित परमाणु विखंडन जो प्रक्रिया होती है उसके द्वारा परमाणु बम का निर्माण किया जाता है। इसका जस्ट उल्टा आपको सूर्य में देखने को मिलेगा। सूर्य में जो है वो नाभिकीय संलयन की अपक्रिया होती है, जिसकी वजह से सूर्य में ऊर्जा का निर्माण होता है। तो सूर्य में नाभिकीय संलयन और परमाणु बम में अनियंत्रित परमाणु विखंडन, ठीक है। चलिए, फ्लोरीन की उच्च क्रियाशीलता का कारण क्या होता है? तो उच्च विद्युत ऋणात्मकता होती है फ्लोरीन में, और यही फ्लोरीन की उच्च क्रियाशीलता का जो है कारण होता है। जिन प्रश्नों के बारे में बताना जरूरी होगा उनके बारे में डिटेल में बताएंगे, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, ठीक है। चलिए, मानव शरीर में प्रतिरक्षियों का निर्माण कहाँ पर होता है? तो आपको पता है जो प्रतिरक्षी होते हैं वो हमारे लिम्फोसाइट में पाए जाते हैं, ठीक है ना। लिम्फोसाइट इसे हम डब्ल्यू बी सी भी कहते हैं। डब्ल्यू बी सी को ही हमारे शरीर का बॉडीगार्ड कहते हैं। ये रोगों से हमारी रक्षा करता है। तो जो प्रतिरक्षी पाए जाते हैं वो प्रतिरक्षी कहाँ पर पाए जाते हैं? तो प्रतिरक्षी सारे के सारे लिम्फोसाइट में पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए, लिम्फोसाइट तीन प्रकार के होते हैं, कौन कौन से होते हैं? तो टी सेल होता है, टी सेल, बी सेल और एन के सेल, ये तीन लिम्फोसाइट होते हैं। बी लिम्फोसाइट जो होता है वो कोशिकाओं के शरीर में एंटीबॉडी के निर्माण के लिए सहायक होती हैं। जो बी लिम्फोसाइट होता है उसके द्वारा क्या होता है, एंटीबॉडी हमारे शरीर में बनती है और एंटीबॉडी ही जो है वो रोगों से हमारी रक्षा करती है, ठीक है।
टी कोशिकाओं का उपयोग कैंसर कोशिकाओं को मारने के लिए किया जाता है। यह प्रश्न आपकी एसएससी में दो बार पूछा गया मेंस में कि किस कोशिका का प्रयोग कैंसर कोशिकाओं को मारने के लिए किया जाता है, तो वो टी कोशिका है जिसका प्रयोग कैंसर कोशिकाओं को मारने के लिए किया जाता है। ये सारे प्रश्न आपके एमपी टेट वर्ग दो में आने वाले हैं, आपका साइंस का जो एग्जाम है। इसके अलावा आपका वन रक्षक का एग्जाम हो, चाहे आपका MP police MPSI हो, इन सब में ये प्रश्न रिपीट होंगे। अगर आपका सहयोग रहा, वीडियो को आपने लाइक किया, शेयर किया, सब्सक्राइब किया चैनल को, तो अच्छी रीच मिलेगी, अच्छे व्यूज़ आएंगे, तो हम इस सीरीज को कंटिन्यू रखेंगे जब तक आपका वन रक्षक का एग्जाम नहीं हो जाता, ठीक है। सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो आपको पता ही है विटामिन डी जो है वो सूर्य की किरणों से प्राप्त होता है, ठीक है ना। और ये प्रश्न कई बार आपकी परीक्षा में पूछा गया है, सारे विटामिन को जरूर पढ़ करके जाना है, विटामिन से सारे प्रश्न आपके एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए, पौधों का बृहत्तम जो पोषक तत्व है वो कौन सा होता है? पौधों को सबसे ज़्यादा पोषक तत्व कहाँ से मिलता है? तो पृथ्वी से जो आप, आपकी मिट्टी होती है वहाँ से पोषक तत्व जो है वो पौधे जो है ग्रहण करते हैं और सबसे ज़्यादा पोषक तत्व के रूप में वो मैग्नीशियम को प्राप्त करते हैं जो है ज़मीन से, ठीक है ना, मिट्टी से। संचार प्रणाली में ट्रांसमीटर का कार्य क्या होता है? तो सिग्नल का परिवर्तन जो है ये कार्य आपका ट्रांसमीटर का होता है, ठीक है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं इस प्रश्न के बारे में। किसी ट्रांसमीटर का सामान्य उद्देश्य सिग्नलों को प्रसारित करना या जानकारी को संसाधित करना होता है, यानी जानकारी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाना ये सिग्नलों का कार्य होता है। सभी दोलन गतियां कैसी गति होती हैं पूछा गया है, तो सभी दोलन गतियां जो होती हैं वो सारी की सारी आवृत्ति गति होती हैं। तो देखिए सभी दोलन गतियां एक आवृत्ति गति होती हैं, परंतु यह आवश्यक नहीं है कि सारी गतियां दोलन गति हों। देखिए जितनी भी दोलन गतियां होंगी वो सब आवर्ती गति तो होंगी, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि सारी जो गतियां हैं वो दोलन गति हों। जैसे पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर घूमना एक आवर्ती गति है, परंतु यह दोलन गति नहीं है। पृथ्वी अगर सूर्य के चारों ओर घूम रही है तो ये जो है एक आवर्ती गति तो होगी, लेकिन दोलन गति नहीं होगी। दोलन गति का मतलब समझ रहे हैं, दोलन गति ये है, ठीक है ना। पेंडुलम को जानते हैं, वो एक स्थान पर जाता है फिर वापस आता है, फिर जाता है फिर वापस आता है, इसी को दोलन गति कहते हैं, ठीक है। परंतु पेंडुलम जिसे सरल लोलक कहते हैं, इसकी गति आवर्ती गति के साथ साथ दोलन गति भी होती है। ये प्रश्न कई बार पूछा गया कि पेंडुलम की गति कैसी होती है, तो ये आपकी दोलन और आवर्ती दोनों गति होती है, ठीक है। फॉर्मेल्डिहाइड का प्रयोग किसके निर्माण के लिए किया जाता है? तो देखिए ऑप्शन में तीन चीज़ें दी हुई थी, यूरिक रॉल, बैकेलाइट और नायलॉन। इन तीनों के निर्माण में जो है फॉर्मेल्डिहाइड का यूज किया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए। वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरे भाई वीडियो को लाइक जरूर करना, तभी दूर तक इसकी रीच पहुंचेगी, तभी हम इस सीरीज को कंटिन्यू रख पाएंगे, ठीक है। देखिए द्रव और गैस में ऊर्जा का स्थानांतरण कैसे होता है? तो संवहन के द्वारा द्रव और गैस में ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। कैसे? जैसे मान लीजिए ये आपका एक भगोना है जिसमें आपने जो है पानी भर के रख दिया है, नीचे से आग जला दिया है। अब क्या होगा, अब ये नीचे से जो जल गर्म होगा वो ऊपर आएगा, ठीक है ना। देखते हैं आप ना, जैसे नीचे जल गर्म होता है बिंदी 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 के रूप में ऊपर आता जाता है, ठीक है ना। और आपको ऊपर ये जल जमता हुआ नजर आता है, तो ऊपर गर्म जल हो जाता है, फिर नीचे का पानी जो होता है वो फिर गर्म होता है, फिर ऊपर आता है, फिर गर्म होता है, फिर ऊपर आता है।
इसी को हम संवहन की क्रिया कहते हैं। ठीक है, चलिए हरी मेहंदी में क्या पाया जाता है? तो हरी मेहंदी में लासन नामक तत्व जो है वो हरी मेहंदी में पाया जाता है। प्राकृतिक वातावरण में पाया जाने वाला संदूषण क्या कहलाता है? तो संदूषण का ही दूसरा नाम प्रदूषण होता है। कहीं आपसे संदूषण पूछ लें फिर आपको समझ में नहीं आया कि ये संदूषण क्या है, तो संदूषण को ही हम प्रदूषण कहते हैं। आगे बढ़िए, मलेरिया रोग का परजीवी कौन सा है? तो प्लाज्मोडियम जो है वो मलेरिया रोग का परजीवी होता है। तो मलेरिया के परजीवी का वाहक मादा एनाफिलीज मच्छर होता है, जिसमें प्लाज्मोडियम परजीवी पाया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर इस वीडियो में कोई भी गलती होगी तो उसको हम कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे। कोई भी दिक्कत परेशानी होगी तो आप एक बार कमेंट बॉक्स को चेक कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर दीजिएगा कि ये वीडियो सीरीज आपको कंटिन्यू रखनी है या फिर नहीं रखनी है। किसका रासायनिक सूत्र डी वाई होता है? अब ये पूछ लिया था पटवारी में लोगों की हवा उड़ गई थी कि ये डी वाई क्या होता है, तो डिस्प्रेसियम का जो है परमाणु सूत्र डी वाई होता है, ये आपको याद रखना है। बीमारी के प्रसार को रोकने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? तो हाथों को अगर आप धो लेंगे तो बीमारी का प्रसार रुक जाएगा। कहीं से भी अगर आप आ रहे हैं, अगर आप सबसे पहले अब नल चला करके हाथों को धुल लेते हैं तो बीमारी वहीं का वहीं धुल करके और नाली में पहुँच जाएगी और आप जो है स्वस्थ रहेंगे हमेशा। ठीक है, ये एक अच्छी आदत है हाथों को धुलना। अभी पटवारी में एक प्रश्न पूछ लिया था कि एक सामान्य मनुष्य दिन भर में कितने बार अपने दांतों को धुलता है, बताइए। अब ये कैसा प्रश्न है, कोई धुलता है कोई नहीं धुलता है, कोई ब्रश करता है कोई नहीं करता है, लेकिन जो पटवारी में आंसर माना गया है तो दो इसका आंसर माना गया है कि दिन में दो बार जो है मनुष्य अपना दांत जो है धुलता है। ठीक है ना, तो ये सही आंसर माना है। तो देखिए आप अपने अपनी अपनी सोच है सबकी। ठीक है, चलिए हाथ धोना एक अच्छी आदत है। कोलेस्ट्रॉल किस वर्ग के अंतर्गत आता है? तो आपको पता है कोलेस्ट्रॉल जो है वो लिपिड के अंतर्गत आता है। ठीक है, प्रोकैरियोटिक कोशिका समूह में क्या मौजूद रहता है? तो प्रोकैरियोटिक जो कोशिका समूह होता है उसमें साइटोप्लाज्म मौजूद होता है, जो कि एक झिल्ली के अंदर साइटोप्लाज्म भरा रहता है। ये केवल प्रोकैरियोटिक कोशिका समूह में ही पाया जाता है। अब प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में क्या अंतर होता है, आइए देख लेते हैं। तो प्रोकैरियोटिक कोशिका में केंद्रिका एवं सेंट्रियोल उपस्थित नहीं होते हैं। प्रोकैरियोटिक में क्या क्या नहीं होता? तो केंद्रिका नहीं होता यानी न्यूक्लियस नहीं होता है और सेंट्रियोल उपस्थित नहीं होता है, जबकि साइटोप्लाज्म जरूर होता है। जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में केंद्रिका और सेंट्रियोल ये दोनों उपस्थित होते हैं। ठीक है, और देखिए प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में लिंग प्रजनन नहीं पाया जाता है, जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में लिंग प्रजनन पाया जाता है। ये प्रमुख अंतर है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में। ठीक है, सारे के सारे प्रश्न पटवारी के पूछे हुए प्रश्न हैं, जिनका भी एग्जाम इस दिन था, जिनके पेपर में ये प्रश्न आया था, कृपया कमेंट बॉक्स में कमेंट करके वेरीफाई जरूर कर दीजिएगा। मृदा में लवण की सांद्रता को बढ़ने, सांद्रता बढ़ने को क्या कहते हैं? तो इसे लवणीकरण कहते हैं। और आज मृदा अपरदन से 11 मई के एग्जाम में मृदा अपरदन से बहुत सारे प्रश्न सोशल साइंस में पूछे गए हैं, लगभग 20 प्रश्न मृदा अपरदन से पूछे गए हैं। तो मृदा अपरदन यानी एनवायरनमेंट आपके लिए महत्वपूर्ण है, आपके साइंस में भी ये प्रश्न पूछे जाएंगे। तो मृदा अपरदन के ऊपर एक वीडियो हम बना देंगे 10 मिनट की। जो भी नई चीज़ें आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं, चाहे आपकी इंग्लिश का PQRS हो, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस हो, सब पर हमने वीडियो बना दी है। ठीक है, तो मृदा अपरदन पर एक वीडियो हम बहुत जल्द बना देंगे। चलिए, सबसे पहले कॉर्क में कोशिका का परीक्षण किसने किया था? तो आपको पता है रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले कॉर्क में कोशिका का परीक्षण किया था, ठीक है। देखिए कब किया था, तो 1665 में सबसे पहले कॉर्क में कोशिका का परीक्षण रॉबर्ट हुक ने किया था, इसलिए कोशिका का जन्मदाता रॉबर्ट हुक को माना जाता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ लेते हैं भाई। आवर्त सारणी में ऊर्ध्वाधर प-, देखिए इसमें क्या पूछा है, आवर्त सारणी में डैश ऊर्ध्वाधर पंक्तियों को वर्ग तथा डैश क्षैतिज पंक्तियों को आवर्त कहा जाता है। तो देखिए जो 18 ऊर्ध्वाधर पंक्तियां होती हैं उन्हें हम वर्ग कहते हैं और जो 7 क्षैतिज पंक्तियां होती हैं उन्हें आवर्त कहते हैं। तो मतलब कुल मिलाकर आपसे ये पूछा गया था कि आपकी आवर्त सारणी में कितने वर्ग कितने आवर्त होते हैं, ठीक है ना, यही पूछा था, बस थोड़ा सा यहाँ पर घुमा दिया था। देखिए अगला, एक लड़की समान गति से चल रहे झूले पर झूल रही है, यदि वह लड़की खड़ी हो जाएगी तो आवर्तकाल पर क्या परिवर्तन होगा? तो आवर्तकाल जो है आपका वो कम हो जाएगा। मान लीजिए ये झूला है, ठीक है ना, ड्राइंग अपनी इतनी अच्छी नहीं है तो थोड़ा सा इसको माइंड मत कीजिएगा। ये झूला झूल रहा है, एक लड़की बैठी हुई है, ये झूला झूल रही है, ठीक है, झूला ऐसे ऐसे जा रहा है, ये दोलन गति कर रहा है झूला। अगर ये लड़की खड़ी हो जाएगी तो इसके आवर्तकाल में क्या होगा, ये इसका आवर्तकाल कम हो जाएगा और स्पीड इसकी कम हो जाएगी, ठीक है ना, तो यहाँ पर झूला अंत में रुक जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एटम परमाणु किस भाषा का शब्द है? जो एटम शब्द है वो किस भाषा का शब्द है तो आपको पता होना चाहिए, ग्रीक भाषा का शब्द है एटम, ये आपको याद रखना है। सीधा फैक्ट वाला प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। एमकेएस प्रणाली के जन्मदाता कौन है? तो गियोर्गी जो है, गियोर्गी नामक वैज्ञानिक एमकेएस प्रणाली के जन्मदाता हैं। लिथियम की संयोजकता कितनी होती है? तो लिथियम की संयोजकता एक होती है, ये आपके पटवारी में पूछा गया था। नसों में वॉल्व का प्रयोग किस उद्देश्य के लिए किया जाता है? तो आपको पता है नसों में अपने वो एक वॉल्व होता है, क्यों वॉल्व लगा रहता है? तो रक्त को पीछे आने से रोकने के लिए वॉल्व का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। देखिए तो नसों में एक तरफा वॉल्व होते हैं जो रक्त को जो रक्त को पिछड़े प्रवाह को रोकते हैं। वेरिकोज नसों से पीड़ित होने पर रक्त अपने हृदय में जाने के बजाय इन वॉल्वों की विफलता के कारण नसों में ही जमा होने लगता है। ये नसें आपके दिल से सबसे दूर हैं और गुरुत्वाकर्षण रक्त को ऊपर की ओर प्रवाहित करने के लिए और अधिक कठिन बना देता है। अब देखिए आपको सही से समझाते हैं। देखिए जो हार्ट अटैक वगैरह आता है क्यों आता है? क्योंकि हृदय तक जो है वो रक्त नहीं पहुंच पाता है। कहते हैं ना उसका तो भाई वॉल फेल हो गया। वॉल फेल होने से क्या होता है, यहाँ पर जो वॉल लगा रहता है, जैसे ये रक्त बह रहा है आपका, ठीक है ना, ये रक्त ऐसे बह रहा है हृदय तक पहुंच रहा है, लेकिन अगर आपका वॉल फेल हो गया यहाँ पर तो ये रक्त हृदय तक नहीं पहुंच पाएगा, बल्कि ये वापस से यहीं आ जाएगा। वापस से यहाँ आने की वजह से क्या होगा, इन नसों में जम जाएगा और ये नसें ब्लॉक हो जाती हैं और ये रक्त जो है वो हृदय तक नहीं पहुँच पाता, जिससे मानव की जो है हृदयघात से मृत्यु हो जाती है। और आपका, आपको पता होना चाहिए आपका जो रक्त है वो नीचे से ऊपर की ओर प्रवाहित होता है, लेकिन अगर ब्लॉकेज हो जाएगा तो ये रक्त जो है वो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण की वजह से नीचे की ओर ही प्रवाहित होने लगेगा, नीचे की ओर जाने लगेगा। ये आपका हृदय ही है जो इस रक्त को ऊपर की ओर खींचता है, ठीक है ना। तो इस वजह से जो रक्त है आपका ऊपर नहीं पहुंच पाएगा और ब्लॉकेज की वजह से व्यक्ति की मृत्यु हार्ट अटैक की वजह से हो जाती है, ठीक है। चलिए सारी चीज़ें भाई आपको समझ में आ रही है तो क्यों नहीं लाइक कर रहे हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए प्यारा सा एक कि ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है या फिर नहीं लग रही है, ठीक है ना। ये सारे प्रश्न ऐसे ही छपे मिलेंगे आपको, पटवारी का एग्जाम तो हो ही चुका है आपके वन रक्षक और MPSI MP police के एग्जाम में, तो अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा। देखिए हमने एक टेस्ट सीरीज शुरू की थी, आपको पता है एक विजय करके टेस्ट सीरीज शुरू की थी, लेकिन आप लोगों का अच्छा रिस्पांस नहीं मिला तो हमने उसको वहीं पर बंद कर दिया। इतनी मेहनत आपके लिए कर रहे हैं, आप लोगों का रिस्पॉन्स नहीं रहता, लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते हैं, तो अच्छे व्यूज़ नहीं आते, तो भाई हम मेहनत ही क्यों करेंगे, है ना। इसलिए इसको जरूर लाइक करना और शेयर करना हर एक टेलीग्राम ग्रुप में। चलिए, यदि विद्युत प्रतिरोधों को कम करना है तो प्रतिरोधकों को किस क्रम में लगाया जाएगा? अगर आपको विद्युत प्रतिरोध को कम करना है तो जो प्रतिरोधक होते हैं उनको आप क्या करेंगे, समांतर क्रम में लगा देंगे, ठीक है ना। ऐसे करके समांतर क्रम में आप उन प्रतिरोधकों को लगा देंगे तो जो विद्युत प्रतिरोध है वो कम हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। समांतर क्रम समझ रहे हैं, ऐसे करके एक नीचे एक नीचे एक, ये समांतर क्रम हो गया। श्रेणी क्रम में बात करें तो श्रेणी क्रम में ऐसे करके ऐसे करके लगा देते हो तो ये आपका श्रेणी क्रम हो जाता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। पीको का अर्थ क्या होता है? अब ये पीको सिलाई वाली नहीं है, पीको में यहाँ पर घात पूछा है तो पीको में पीको की घात कितनी होती है? तो 10 की घात जो माइनस बारह होती है वो पीको की घात होती है। अब कुछ और आपको बता दें जो आगे आपसे पूछा जा सकता है, तो माइक्रो की कितनी होती है? तो 10 की घात माइनस छः माइक्रो है। नैनो कितनी होती है? इसे एन से दर्शाते हैं, तो 10 की घात माइनस नौ, ये आपका माइनस जरूर याद रखना, माइनस में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, दो तीन बार पटवारी में पूछा जा चुका है। तो माइनस नौ जो होता है वो आपका नैनो होता है। पी को हमने बता दिया दस की घात माइनस बारह होता है। फेमटो क्या होता है? तो फेमटो दस की घात माइनस पंद्रह होता है। ऑक्टो क्या होता है? तो दस की घात माइनस अठारह जो है वो ऑक्टो होता है। और यहाँ पर इन सभी के प्रतीक भी दिए हुए हैं, ये भी आपको देख लेना है, ठीक है ना। चलिए, इथेनॉल का क्वथनांक कितना होता है? तो तीन सौ इक्यावन केल्विन जो है वो इथेनॉल का क्वथनांक होता है। फैक्ट वाला प्रश्न है, डायरेक्ट आगे बढ़ते हैं। वायु क्या है? तो वायु एक मिश्रण होता है, सबको पता है, वायु में बहुत सारी चीज़ें मिली होती है, मिट्टी धूल वगैरह सब कुछ मिला रहता है, तो वायु एक मिश्रण का उदाहरण है, ठीक है। संदूषण के बारे में कौन सा कथन सत्य है? चार कथन वहां पर दिए थे। संदूषण का अर्थ समझ रहे हैं, संदूषण यानी प्रदूषण, तो इसमें से एक ऑप्शन आपका सही था, पीने के पानी या खाद्य पदार्थों में रोगाणुओं का प्रवेश करना ही संदूषण या फिर प्रदूषण कहलाता है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक और अजैविक कारकों के अंतःक्रिया का सबसे अच्छा उदाहरण कौन सा है? यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र में जैविक और अजैविक कारण एक साथ आपको कहाँ पर सबसे अच्छे दिखाई देंगे? तो वन में जो है जैविक और अजैविक दोनों एक साथ में आपको दिखाई देंगे। एनवायरनमेंट का ये प्रश्न है, बहुत ज़्यादा एनवायरनमेंट आपके फॉरेस्ट गार्ड में भी पूछा जाएगा और एमपी टेट में पूछा जाएगा, ये आप लिख करके रख लीजिए। देखिए, जैविक घटक में सारे जीव जंतु, पेड़ पौधे, हम छोटे बैक्टीरिया जो हैं वो सब जैविक घटक में आते हैं, जिनके अंदर जान होती है वो सारे के सारे जैविक घटक में आते हैं, मतलब जिनमें जीवन होता है। और जो अजैविक घटक की बात करें तो सारे के सारे रासायनिक पदार्थ, मृत पदार्थ जैसे कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ये सारे के सारे जो है वो अजैविक घटक के अंतर्गत आते हैं। तो सीधा सा अंतर है, जिनमें जान होती है वो जैविक हैं, जो निर्जीव है वो अजैविक हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक ऐसा पदार्थ जिसे और सरल पदार्थों में नहीं तोड़ा जा सकता वो क्या कहलाता है? तो उसे हम तत्व कहते हैं। एसी को डीसी में परिवर्तित कौन करता है? एसी करंट को डीसी करंट में कौन परिवर्तित करता है? तो दृष्टकारी के द्वारा इसका जो है परिवर्तन होता है, ये आपको याद रखना है। चलिए, दो बल्बों की रेटिंग की बात करें तो 40 वाट, 40 वॉट और 220 वोल्ट और 60 वॉट और 220 वोल्ट के हैं, तो इनके प्रतिरोधों का अनुपात क्या होगा? प्रतिरोधों का अनुपात पूछा है तो कुछ भी करना नहीं है, दो अनुपात तीन इनका सही अनुपात होगा। कैसे? 40 इंटू दो सौ बीस कर देंगे, ये ऊपर रख दिया, इसके नीचे 60 इंटू दो सौ बीस कर देंगे, 220 से 220 कट जाएगा, 20 दूनी 40, 20 तिहाई 60, टू रेशियो थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं।
देखिए औद्योगिक प्रदूषण से जल प्रदूषण कैसे होता है? तो देखिए उद्योगों से निकलने वाला अपशिष्ट पदार्थ जल में घुल जाता है, इस तरह से औद्योगिक प्रदूषण से जल प्रदूषण आपका हो जाता है। जल की यानी कि फैक्ट्रियों से जो भी पदार्थ निकलता है वो नदियों में मिल जाता है, नदियों में क्या होता है, जल होता है और इस वजह से जल में जो है प्रदूषण हो जाता है। जल प्रदूषण के परीक्षण के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो जल प्रदूषण का परीक्षण अगर आपको करना है तो आपको बीओडी टेस्ट का उपयोग करना पड़ेगा, बीओडी टेस्ट का यूज किया जाता है, ठीक है ना। प्रश्नों की संख्या अगली सीरीज में और बढ़ेगी, अगले वीडियो में और बढ़ेगी, बस आपके लाइक और कमेंट की आवश्यकता है, ठीक है ना। अच्छे व्यूज आएंगे तो हम लगातार कंटिन्यू रखेंगे जब तक आपका फॉरेस्ट का एग्जाम नहीं होता। और एक बार में अगर आपने पूरी साइंस पढ़ ली, देखिए फॉरेस्ट में आपका मेन रोल साइंस और इंग्लिश ही यहाँ पर दिखाएगी मेन रोल, ठीक है ना। तो साइंस और इंग्लिश को आपको अच्छे से कर लेना है, ठीक है। इंग्लिश के ऊपर सारी वीडियो बना चुके हैं, PQRS की, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस की सबकी वीडियो बना चुके हैं, वो सारी वीडियो आप जा करके देख लेना। किसी, अ, किस शहर में पहली बार अपशिष्ट हटाने की प्रक्रिया शुरू की गई थी? तो एथेंस शहर में सबसे पहली बार जो है, अ, आपका, अ, जो है अपशिष्ट हटा-, हटाने की प्रक्रिया भी शुरू की गई थी। एथेंस में एक और चीज़ की शुरुआत हुई थी, बहुत फेमस चीज़ है, खेल से रिलेटेड है। कौन सी चीज़ है जिसकी शुरुआत एथेंस से हुई थी? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, देखते हैं आपकी जी के कितनी अच्छी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सीएफसी का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है? तो सीएफसी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इसका प्रयोग रेफ्रिजरेटर, इत्र में यानी कि जो परफ्यूम आप लगाते हैं, एयर कंडीशनर, इन तीनों जगह पर सीएफसी का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए इस गैस की वजह से ओजोन परत में क्या हो रहा है, ओजोन परत में छेद हो रहा है और पर्यावरण के जो आपकी पराबैंगनी किरणें होती हैं, पर्यावरण नहीं पराबैंगनी जो किरणें होती हैं वो पर्यावरण में प्रवेश कर जाती हैं और मानव के जो, अ, आपका स्किन कैंसर की जो मेन रीजन है वो आपका जो है पराबैंगनी किरणें ही होती हैं, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? फैक्ट प्रश्न है, उन्नीस सौ संतानवे में क्योटो प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए गए थे। शुष्क बुझे चूने पर क्लोरीन की प्रक्रिया से क्या बनता है? तो ब्लीचिंग पाउडर का निर्माण होता है। अगर शुष्क बुझे चूने पर क्लोरीन अगर आप डाल देंगे तो ब्लीचिंग पाउडर का निर्माण होगा। किसी पिंड की वह क्षमता जो एक बार बल छोड़ने के बाद उसे वापस अपने पूर्व आकार में ले जाता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे लोच कहते हैं। उदाहरण के लिए करें तो रबर को खींचने के बाद छोड़ना, रबर को आप देखना ऐसी एक रबर होती है, इसको आप यहाँ पर खींचेंगे, इस साइड भी खींचेंगे, फिर अगर आप छोड़ देंगे तो वापस से अपनी इसी स्थिति में आ जाएगी। इसी को हम क्या कहते हैं? इसी को हम इसकी इलास्टिकी या फिर, अ, आपका जो है इसको लोच कहते हैं, ठीक है ना। वापस उसी उपस्थित मतलब उसी आकृति में आ जाना लोच कहलाता है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं भाई, देखिए ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। एक गहरा पीला डायफ्राम जो कॉर्निया के पीछे पुतली की संरचना को नियंत्रित करता है उसे हम क्या कहते हैं? यानी कि इसे हम आयरिस कहते हैं। आयरिस के बारे में यह पूछना चाह रहा था, लेकिन प्रश्न को घुमा करके पूछा है कि गहरा पीला डायफ्राम होता है जो कॉर्निया के पीछे स्थित होता है और पुतली की संरचना को नियंत्रित करता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे कॉर्निया या फिर हिंदी में परितारिका कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, देखिए तत्वों के परमाणु जिनमें परमाणु संख्या समान होती है उन्हें हम क्या कहते हैं? तो परमाणु संख्या अगर उसे समान है तो उसे हम समस्थानिक कहते हैं। परमाणु भार अगर समान है तो उसे समभारिक कहते हैं, ठीक है ना। अगर इलेक्ट्रॉन की मात्रा समान है तो उसे सम इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं, न्यूट्रॉन समान है तो उसे सम न्यूट्रॉनिक कहते हैं, ठीक है ना। ये चारों आपको याद रखने हैं।
कृषि फसल भूमि किसका उदाहरण है? तो जो कृषि फसल भूमि होती है वो कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण होता है। कृत्रिम का अर्थ क्या होता है? जो मानव द्वारा निर्मित की गई हो। अब फसल की जो भूमि होती है उसमें आप जुताई करते हैं, फिर बुआई करते हैं, तो ये सब कौन करता है? मानव करता है। इस वजह से इसे जो है कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र कहा जाता है। मानव द्वारा निर्मित जो भी चीज़ें होंगी वो कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र होती हैं। जैसे कि एक्वेरियम वाला प्रश्न कई बार परीक्षाओं में पूछा गया कि एक्वेरियम कैसा पारिस्थितिकी तंत्र है, तो एक्वेरियम जो है वो कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है जो कि मानव के द्वारा बनाया गया है। ठीक है, सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र कहाँ पर पाया जाता है? तो समुद्र में सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र पाया जाता है। ये आपको याद रखना, ये तीनों प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, कौन सी गैस लैंडफिल कचरे से उत्पन्न होती है? तो सबको पता है बायोगैस जो है वो लैंडफिल कचरे से उत्पन्न होती है। बायोगैस आपको इसके बारे में पता होगा, जहाँ पर भी कचरा होता है वहाँ पर बायोगैस उत्पन्न होती है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो लैंडफिल गैस बायोगैस है जो प्राकृतिक रूप से नगर पालिका के ठोस अपशिष्ट लैंडफिल में एनारोबिक बैक्टीरिया द्वारा निर्मित होती है। कौन सा बैक्टीरिया बनाता है ये जरूर याद रखिए, एनाबेरिक एनारोबिक जो बैक्टीरिया है वो यहाँ पर बायोगैस का निर्माण करता है। चूँकि मीथेन ज्वलनशील है इसलिए उच्च मीथेन सामग्री वाली बायोगैस लोगों और पर्यावरण के लिए खतरनाक हो सकती है। ठीक है ना, इसीलिए क्या करते हैं कि जो आपका कचरा नियंत्रण होता है, कचरा नियंत्रण के लिए काफ़ी सारी विधियों का प्रयोग किया जाता है, जिससे कि जिससे कि कचरा एक जगह इकट्ठा नहीं हो, नहीं तो वहाँ पर क्या होगा, मीथेन वगैरह बन जाएगी। फिर कच-, कई बार आपने सुना होगा कि भाई कचरे में विस्फोट हो गया। कचरे में अपने आप विस्फोट नहीं होता है, कचरा इकट्ठा होता रहता है, उस पर दबाव पड़ता रहता है, उसमें से यही मीथेन गैस जो है वो निकलती है और मीथेन गैस एक तरह की जहरीली गैस होती है जिसकी वजह से कचरे में भी जो है विस्फोट हो जाता है। ठीक है ना, एक जो है महत्वपूर्ण ग्रीन हाउस गैस है मीथेन, आपको पता ही होगा। चलिए, विद्युत विभवांतर की इकाई क्या होती है? फैक्ट वाला प्रश्न है। विद्युत विभवांतर की इकाई वोल्ट होती है, याद रखिएगा। ठीक है, खाद्य श्रृंखला में, ये संख्या नहीं है, खाद्य श्रृंखला है। खाद्य श्रृंखला में एक स्तर से दूसरे स्तर में कितनी ऊर्जा का स्थानांतरण होता है? तो कई बार हमने आपको पहले ही बताया था, कई बार ये प्रश्न रिपीट भी हुआ है एग्जाम में। दस परसेंट ऊर्जा का स्थानांतरण होता है एक जीव से दूसरे जीव में। देखिए, तो प्राथमिक से द्वितीयक में दस परसेंट ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। ठीक है ना, द्वितीयक से तृतीयक में उसका दस परसेंट, फिर तृतीयक से चतुर्थ में भी दस परसेंट, यानी कि कुल मिलाकर के दस दस परसेंट ऊर्जा का जो है स्थानांतरण हो जाता है। हरे पौधे जो होते हैं उनमें सबसे ज़्यादा ऊर्जा होती है। हरे पौधों को कौन खाता है? टिड्डा खाता है। टिड्डा में इस हरे पौधों की दस परसेंट ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। टिड्डे कौन खाएगा? टिड्डे को मेढक खाएगा। मेढक में इसका दस परसेंट ऊर्जा स्थानांतरण होगा। मेढक को सांप खाएगा, सांप को बाज खाएगा। इस तरह से एक प्रक्रम चलता रहता है और दस दस परसेंट ऊर्जा का स्थानांतरण होता रहता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चालीस ग्राम हीलियम में कितने मोल होते हैं? फैक्ट प्रश्न है, दस मोल जो है वो चालीस ग्राम हीलियम में पाए जाते हैं। वायु की प्रमुख प्रदूषक कौन सी है? वायु जो है, वायु में जो है सबसे ज़्यादा प्रदूषण किस गैस की वजह से होता है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड, जिसे जो कार्बन मोनोऑक्साइड जिसे सीओ कहते हैं, ये आपका जो है धुओं में पाया जाता है। जो धुएं होते हैं ना, धुएं में कार्बन मोनोऑक्साइड पाया जाता है और सबसे ज़्यादा जो है प्रदूषण यही करता है। देखिए, तो मोटर वाहनों के धुओं से कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है, यह एक जहरीली गैस होती है। इसकी अधिकता की वजह से जो है दम घुटने से मौत हो जाती है। अगर किसी की दम घुटने से मौत हुई है, अगर कहीं पर आग लग जाती है तो सबसे ज़्यादा कार्बन मोनोऑक्साइड वहाँ पर निकलती है। देखिए आग से जलने की वजह से बहुत कम मौत होती है, लेकिन दम घुटने की वजह से आदमी पहले मरता है। जैसे कहीं कोई अगर आग से जल करके मरा है ना, तो ये समझ लीजिए वो जल करके नहीं मरा है, वो दम घुटने की वजह से मरा है। जैसे उसमें आग लगी, उसके अंदर से या फिर आसपास की चीज़ों से कार्बन मोनोऑक्साइड निकलने लगी, और कार्बन मोनोऑक्साइड को एक दम घोटू गैस भी कहते हैं। इसकी वजह से जो है दम घुट जाता है और आदमी पहले मर जाता है, उसके बाद में आदमी जल जाता है। ठीक है, चलिए चंद्रमा पर बिना वायुमंडल के तापमान कितना होता है? तो आपको याद रखना है माइनस एक सौ नब्बे डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर के एक सौ दस डिग्री सेल्सियस तक जो है चंद्रमा पर तापमान होता है, क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होता है। एक प्रश्न कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, चंद्रमा से आकाश का रंग कैसा दिखाई देता है? तो चंद्रमा से अगर देखेंगे तो आकाश हमको काले रंग का दिखाई देगा। ठीक है, अर्धपारगम्य झिल्ली से विलायक का तनुविलयन, तनुविलयन से एक मिनट, सांद्र विलयन के प्रभाव को पूरी तरह से रोकने के लिए उपयुक्त दाब को क्या कहते हैं? यानी कि अर्धपारगम्य झिल्ली में जो तनु विलयन होता है, इसका तनु विलयन से सांद्र विलयन को इसका स्थानांतरण होता है, लेकिन इसको हम रोक देते हैं, इस एक दाब के साथ में रोक देते हैं, उस दाब को क्या कहते हैं, यही आपसे पूछा जा रहा है। तो सही आंसर है उस दाब को हम पारा परासरण दाब कहते हैं। इसका सही एग्जाम्पल बात करें तो किशमिश को अगर आप पानी में डालेंगे तो किशमिश फूल जाती है। क्यों? क्योंकि किशमिश के अंदर जो है अर्धपारगम्य झिल्ली होती है, ये जल उसके अंदर पहुंच तो जाता है लेकिन वहां से बाहर नहीं निकल पाता है। इस झिल्ली की वजह से, परासरण दाब की वजह से, इस वजह से किशमिश आपको फूली हुई नज़र आती है। जिस कूड़ेदान में प्लास्टिक और कांच को डाला जाता है उसका रंग कैसा होता है, यह पूछा गया है। इसका सही आंसर पीला होगा, लेकिन व्यापम ने इसको नीला माना है, तो इस पर जो है ऑब्जेक्शन ठोक देना चाहिए। कई लोगों ने लगा भी दिया होगा ऑप्शन ऑब्जेक्शन, ठीक है ना। तो नीला इसका गलत आंसर है, सही आंसर इसका पीला होगा, ठीक है ना। चलिए आंसर देखते हैं। देखिए पीले रंग के डस्टबिन का इस्तेमाल ह्यूमन टिश्यू, ह्यूमन प्लेसेंटा और देखिए पीले रंग में किसका उपयोग किया जाता है। अगर आपको कहीं पर पीले रंग का आपको अगर डस्टबिन दिख रहा है तो पीले रंग के डस्टबिन में क्या क्या डलेगा देखिए, तो पीले रंग के डस्टबिन में ह्यूमन टिश्यू डलेंगे, ह्यूमन प्लेसेंटा डलेंगे, बच्चे की नाल वगैरह जो होती है वो यहाँ पर डलेगी, और खून से भीगी हुई रुई को फेंकने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यानी कि बायोमेडिकल कचरे को फेंकने के लिए, अब देखिए बायोमेडिकल जो कचरा होता है उसे फेंकने के लिए काले रंग के डस्टबिन का इस्तेमाल होता है। इसमें battery, baby diaper, sanitary pad, expire हो चुकी दवाइयाँ इसको फेंका जाता है। तो काले रंग में ये दवाइयाँ वगैरह फेंकी जाती हैं, ठीक है ना। और आपका जो टिश्यू वगैरह होते हैं, मतलब मानव के टिश्यू होते हैं, रुई होती है, वो सब पीले रंग के डस्टबिन में फेंका जाता है। और यहाँ पर जो है पीला रंग इन लोगों ने आंसर माना है, मतलब कि व्यापम ने पीला रंग इसका आंसर माना है, लेकिन पीला इसका आंसर नहीं होगा। पीले में तो मानव के टिश्यू फेंके जाते हैं, नीला इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। थोड़ा सा आप मतलब देख लीजिएगा, नीला इसको इसका जो बिल्कुल सही आंसर होगा, व्यापम ने इसको पीला माना है, पीला इसका गलत हो जाएगा। पीले में क्या क्या पाया जाता है वो हमने आपको बता दिया। जो मानव के टिश्यू वगैरह होते हैं, जो आपकी रुई की पट्टियाँ वगैरह होती हैं, इसे पीले बॉक्स में डाला जाता है और नीले बॉक्स में कांच के पदार्थों को डाला जाता है, ठीक है ना। तो कंफ्यूज मत होइएगा, एक बार फिर से सुन लीजिए। नीले जो बॉक्स होता है उसमें जो है कांच के पदार्थ, बोतल वगैरह को डाला जाता है। पीले बॉक्स में क्या डाला जाता है, ह्यूमन के जो मतलब कि टिश्यू वगैरह होती हैं या फिर जो खून से भीगी हुई पट्टियाँ होती हैं उसको नीले बॉक्स, पीले बॉक्स में जो है डाला जाता है, ठीक है। काले बॉक्स में क्या डाला जाता है, तो सैनिटरी पैड वगैरह जो होते हैं उनको काले बॉक्स में डाला जाता है। कुल पाँच तरह के बॉक्स आपको एक अस्पताल के अंदर देखने को मिलते हैं। प्रश्न पूछा गया है कि कितने प्रकार के बॉक्स जो है कचरे के बॉक्स आपको अस्पताल में मिलेंगे, तो पाँच प्रकार के कचरे के बॉक्स आपको अस्पताल में देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो चलिए, तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे। लगभग नवासी प्रश्नों को हमने यहाँ पर कवर किया था, 89 प्रश्नों को। इसके बाद में जो सीरीज लेकर के आएंगे उसमें और ज़्यादा प्रश्न मिल सकते हैं। बस आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के पास में, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और अभी थोड़ी देर में आपके लिए सोशल साइंस का हम जो है एग्जाम एनालिसिस लेकर के आने वाले हैं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है Success junction के नाम से, जहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। और ये Success junction लाइव के नाम से एक टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको बहुत सारी किताबें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी पीडीएफ फॉर्म में। तो इसको भी आपको ज्वाइन कर लेना है सर्च करके, और इसको भी दोनों को जो है आपको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। लगभग 2000 मेंबर यहाँ पर पूरे होने वाले हैं, आप लोग जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिए जिससे कि 2000 मेंबर यहाँ पर पूरे हो जाएँ, ठीक है। चलिए, इसके अलावा आपका जैसे ही एग्जाम हो, आप एग्जाम सेंटर से बाहर निकलें, आपको इस नंबर पर आपको अपने प्रश्नों को जरूर सेंड कर देना है, जिससे कि ऑथेंटिक प्रश्न जो है वो लोगों तक पहुंच सके। आप तक भी इन्हीं लोगों की मदद से जो है प्रश्न पूछे पहुंचाए जा सकते हैं। Seven zero five two five four seven double zero three call इस पर मत लगाना क्योंकि कॉल नहीं लगेगा, सिम बंद है। केवल आप इस पर व्हाट्सएप से अपने मैसेज को कर सकते हैं, ठीक है। बाकी कोई जानकारी लेनी हो तो ये हमारा इंस्टाग्राम आईडी है अतुल शुक्ला के नाम से, यहाँ पर आप इसको फॉलो करके जो है अपना मैसेज वगैरह कर सकते हैं। ये मिस्टर अतुल एट हंड्रेड के नाम सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। दूसरा इसका वीडियो हम लेकर के आएंगे। ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है कितना आप शेयर करते हैं, कितना लाइक करते हैं, कितना कमेंट करते हैं, ठीक है। चलिए जल्द ही मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। शेयर और लाइक जरूर कर देना मेरे भाई, तभी अगली वीडियो आ पाएगी।